नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास oppo reno 7 है, 6 है या कोई और मॉडल है ओप्पो का, तो यहाँ पे आप assistive ball की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। साइड में एक छोटा सा बॉल आ जाता है जिस पे आप आईफोन वगैरह में आपने देखा होगा। तो इसके लिए आप चले जाएंगे सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद यहाँ पे आपको सिस्टम सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। और यहाँ पे आपको assistive ball देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। assistive ball यहाँ पे ऑन कर देंगे तो ये छोटी सी बॉल यहाँ पे आपको शो हो जाएगी, जिस पे आप ऐसे करके क्लिक करके जो भी सेटिंग करेंगे वो सेटिंग हो जाती है। तो अभी यहाँ पे गेस्चर ऑप्शन है, तो यहाँ पे टैप मेन्यू भी कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप इसको टैप ऐसे क्लिक करेंगे तो ये आपको यहाँ पे छोटे-छोटे टैप्स देखने को मिल जाएंगे और यहाँ पे आप इसको use कर सकते हैं। जैसे कि अब यहाँ पे गो बैक इससे हो जाता है, इसी वाले सिंबल से स्क्रीनशॉट आ जाता है, इससे स्क्रीन टा-, रिसेंट टास्क आ जाता है और इससे आपकी स्क्रीन लॉक हो जाती है और इससे आपका होम स्क्रीन आ जाता है। तो होम स्क्रीन के अलावा आप यहाँ पे नोटिफिकेशन ड्रॉअर भी रख सकते हैं और लॉक स्क्रीन पे टच करेंगे तो लॉक स्क्रीन के अलावा यहाँ पे आप होम स्क्रीन use कर सकते हैं, या फिर जो आपको चीज़ यहाँ पे रखनी है वो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर लेंगे। टेक स्क्रीनशॉट की जगह आप कुछ और रख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे टैप मेन्यू भी आ जाता है। अब यहाँ पे आप जब इस पे क्लिक करेंगे तो ये टैप मेन्यू आ जाएगा। अगर यहाँ गेस्चर ऑप्शन रखेंगे तो यहाँ पे आपका बैक हो जाएगा। अगर इस पे जो रखते हैं गेस्चर ऑपरेशन पे, जैसे कि एक बार टैप करेंगे तो गो बैक हो जाना चाहिए या क्या होना चाहिए, तो नोटिफिकेशन ड्रॉअर खुलना चाहिए या फिर स्क्रीनशॉट आना चाहिए। तो मैं नोटिफिकेशन ड्रॉअर कर दूँगी, तो इस पर क्लिक करेंगे तो नोटिफिकेशन ड्रॉअर आ जाएगा। देख सकते हैं ये गेस्चर होता है। अब डबल टैप करने से क्या आना चाहिए, तो डबल टैप करने से आपका ये आ जाता है। तो डबल टैप की जगह मैं कुछ और रख दूँगी, जैसे स्क्रीन लॉक। तो डबल टैप कर देंगे तो स्क्रीन लॉक हो जाएगा इस पर। इसको गेस्चर बोलते हैं, ठीक है। और टच एंड होल्ड, अगर आप इसको टच करके होल्ड करते हैं तो ये बैक हो जाना चाहिए या क्या होना चाहिए। तो वापस से मैं जाती हूँ इस पर पहले। तो यहाँ पे इसको रिसेंट टास्क या फिर स्क्रीनशॉट कर देंगे, ताकि इसको टच एंड होल्ड करेंगे तो स्क्रीनशॉट आ जाए। देख सकते हैं आ गया है। तो ये गेस्चर ऑपरेशन ऐसे कर सकते हैं। अगर टैप मेन्यू करना चाहते हैं तो टैप मेन्यू वाला कर लेंगे। तो मैंने टैप मेन्यू वाला कर लिया है। और ओपेसिटी कितनी रखनी है इसकी, कितनी डार्क या फिर कितनी लाइट रखना है, तो ये आप यहाँ पे कर सकते हैं। फुल स्क्रीन में अगर हाइड करना चाहते हैं तो इसको आप ऑन कर सकते हैं।
बाकी मैं टैप मेन्यू कर देती हूँ, मेरे को गेस्चर नहीं चाहिए तो इसको मैं यहाँ पे बैक कर लूँगी। अब यहाँ पे ये assistive ball को आप कहीं पे भी रख सकते हैं और जैसे आप इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप ये ऑपरेशंस कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे ये वाला ऑप्शन चूज़ करना है, स्क्रीनशॉट लेना है या फिर आपका रीसेंट टास्क लेके आना है, ठीक है। तो इस टाइप से assistive ball की सेटिंग कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।